सीमांत नीति घाटी में 12 दिनों से सड़क मार्ग अवरुद्ध होने के कारण सीमांत घाटी के पूर्व प्रमुख ठाकुर राणा द्वारा आज से तहसील पामगढ़ में आमरण अनशन की शुरुआत कर दी गई है। बता दें कि ठाकुर सिंह राणा ने बताया, जब तक सीमांत घाटी में दूरसंचार, स्वास्थ्य सेवाएं, सड़क, बिजली, रसद सामग्री की व्यवस्थाएं नहीं होती हैं, तब तक आमरण अनशन जारी रहेगा। आपको बता दें, आज आमरण अनशनकारियों से मिलने के लिए तमाम कांग्रेसी कार्यकर्ता और कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल संघ पूर्व कैबिनेट मंत्री राजेंद्र भंडारी मिलने पहुंचे। बड़ी बात तो यह है कि जिला प्रशासन ने आज सीमांत घाटी के दोनों तरफ फंसे लोगों को हेली सेवा से रेस्क्यू किया। साथ ही यहां पर एनडीआरएफ, एसडीआरएफ, बीआरओ और प्रशासन की टीमें ने अन्य मार्ग से पैदल आवाजाही भी शुरू करवाई। आलम यह है कि फिलहाल घाटी के लोग इस अन्य पैदल मार्ग से आवाजाही करते हुए नजर आ रहे हैं। सोमवार को 30 लोगों को हेली सेवा से उनके गंतव्य तक भेजा गया। बता दें कि नीति घाटी के प्रभावित गांवों में स्वास्थ्य व्यवस्था और खाद्यान्न की समस्या को दूर करने के लिए प्रशासन ने हेली सेवा से मेडिकल और खाद्यान्न टीम भी क्षेत्र में भेजी है।
देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबरों को सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल inks news को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं। तब तक के लिए बने रहिए, स्टे ट्यून्ड।